आज हम प्लस्टू ग्लास का जो टॉपिक कवर करेंगे फोर्स बिट्वीन टू पैरलल करेंट करेंगे देखें इस टॉपिक में हम क्या पढ़ने वाले हैं कि हमारे पास दो अगर करती है तो तो क्या ये वायर्स एक डूसरे के उपर कोई फोर्स एकजर्ट करती है अगर करती है तो कितना करती है उसकी direction क्या रहेगी आज इस topic में हम cover करेंगे topic very important है इस पे base question आता ही है ठीक है numerical आता है और इसके topic के last में अपने से एक बहुत ही important definition पूछता है define one ampere वैसे तो हम one ampere की definition दे सकते हैं क्योंकि हमने onsla study किया है current electricity के अंदर तो वहां से हमें वो definition नहीं देनी है यह definition हमें देनी है इस topic के base ठीक है आपसे topic पूछेगा इसका derivation आपसे पूछेगा कि कितना force exert करते होगी यह conductor और फिर उसके बाद में अपने से पूछेगा and hence define one ampere तो कैसे हम इसको करेंगे इस topic की शुरुआत करते हैं और फिर देखते हैं कि किस तरीके से इस topic को हम cover करेंगी डियर स्टुडेंट आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप मेरे YouTube चैनल से आप जुड़े और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जुरू कीजिए बैल आइकन को प्रेस कर लिजिए so that कि आपको मेरे बैटस्ट वीडियो की अपडेट्स मिलते रहे हैं हम यहाँ पे 9-12 तक की physics cover कर रहे हैं और बहुत ही अच्छे topic हम यहाँ cover कर रहे हैं और एक तरीके से कर रहे हैं जैसे कि आप exams में लिख सकेंगे तो let's suppose कि दो conductor हैं हमारे पास AB और CB बहुत are separated by distance R let's suppose these are separated by distance R इनके बीच में gap R है अब हम देखेंगे कि इनके उपर force बनता जो है वो कितना बनता है और उस force की direction क्या होगी यह हमें find out करना है topic easy है तो सबसे पहले हम कैसे करेंगे यह conductor मैंने consider कर लिया पहले AB अब AB conductor की वज़े से इस point के उपर magnetic field बनेगा और magnetic field के अंदर रखा हुग यह conductor हो गया ठीक है और यह हमने last lecture में cover किया था कि जब भी कोई current carrying conductor किसी magnetic field में रखा होता है तो उस पे force कितना बनता है वो आपको याद भी होगा F is equal to हमने पढ़ा था I, L, B, sine of theta ठीक है sine of theta यह हमने study किया था current carrying conductor उसमें current कितना flow कर रहा है उसकी length और B क्या है magnetic field जिसमें उसको रखा है ठीक है तो अभी हम क्या करते है कि इस first conductor की वज़े से इस point के ओपर कुछ magnetic field बनता होगा और उस magnetic field की direction भी अपने को पता है our distance पे यहां magnetic field बना किस वज़े से first conductor की वज़े से और उसकी direction क्या होगी right hand thumb rule लगई है right hand thumb rule अगर इस conductor पे लगए तो इसकी वज़े से जो magnetic field बनेगा यहां perpendicular inward to this plane बनेगा ठीक है यहां पे perpendicular inward को मैं cross से represent कर देता हूँ यानि magnetic field B1 बन रहा है जो inward direction में बन रहा है यानि current की जो direction है वो तो यह होगी current carrying conductor इस magnetic field के अंदर रखा है और magnetic field इस conductor के ठीक perpendicular है तो यहानि sign of 90 degree बन रहा होगा बात करते हैं यह B1 होगा कितना यह हमने पहले पढ़ा हुए है कि B1 होता है is equals to mu naught I1 divided by 2 pi R ठीक है R distance हो गया किसी भी state conductor से R distance पे हमने देखा था कि magnetic field के तरह होता है mu naught I1 divided by 2 pi R I1 इसमें जो current flow कर रहा है ठीक है इतनी बात अपने को आ गई समझ अब हम current carrying conductor को इस uniform magnetic field के अंदर रखे हुए है और यह magnetic field इसके ठीक perpendicular है और conductor इसके perpendicular रखा है तो force इस पर कितना बनेगा तूँ वह हम निकाल सकते हैं है हम लिखते हैं magnetic force due to पहले magnetic field लिख लेते हैं magnetic field due to AB conductor AB conductor की वज़े से जो magnetic field बना उसको मैंने लिखा B1 which is equals to mu naught I1 divided by 2 pi R okay now the conductor the current carrying conductor carrying conductor CD is placed in B1 magnetic field ठीक है magnetic field B1 के अंदर रखा हुआ है so the magnetic force on CD conductor वो कितना हो जाएगा उसको हम कह दिये की magnetic force on CD CD conductor को आप इसको लिख दो magnetic force 2 1 magnetic force on second conductor due to current in first मैं F1 to 2 1 यह बता देता हूँ क्या है F2 1 का मतलब है magnetic force on second conductor due to due to current in first conductor ठीक है इसी तरीके से F2 1 को हम लिखा है F2 1 को जैसे लिखा है वैसी F1 2 को भी लिख सकते हैं magnetic force अगर F1 2 होता तो magnetic force on first conductor due to current in second conductor ठीक है अब यही चीज जो है हमने जो अभी सीखी है इसको मैंने अपलाई किया second conductor पर force जो लगता है वो कितना होता है I, L, B और sin 90 degree है sin 90 degree बन रहा है यह तो लेकिन I1 लू या I2 लू यह चीज हमें नहीं पता है तो इसके लिए मैंने आपको क्या बताए है कि हमारा conductor जो है जिसमें current flow कर रहा है I2 इसमें current flow कर रहा है I2 और length इसकी L होगी किस magnetic field के अंदर रखा है B1 magnetic field जो B1 किसकी वज़े से बना है A, B conductor की वज़े से magnetic field बना है उसमें रखा है तो B1 ठीक है अब बस यही सारा कुछ है इसको मैंने लिख दिया F2, 1 factor sin हटा दो एक बार as it is I2, L B1 हमारे पास हाया है mu naught I1 divided by 2 pi r sin 90 हो गया 1 इस तरीके से हमारे पास जो यह value आई है इस value को अब हम क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं हमारे पास F2, 1 is equals to mu naught mu naught I1 I2 divided by 2 pi r into L ठीक है यह force आगया यह force आगया ठीक है जी अब इस force को अगर आप समझ गए हो तो similarly हम दूसरे conductor पे भी होगा क्योंकि इसमें current flow कर रहा है तो definitely यह भी तो magnetic field बनाएगा जैसे मैं यह कहूं कि इसका magnetic field कुछ ऐसा होगा r distance पे तो यहाँ पे भी magnetic field यहाँ perpendicular outward होगा dot लगाया है perpendicular outward to the plane right hand thumb rule लगा के देखिए curling finger बाहर की तरफ आ लिए तो यहाँ पे magnetic field B2 बनेगा ठीक है और जिसकी direction outward होगी perpendicular to this plane तो यह जो चीज अभी आपने पढ़ी है इसी की जगह पे हम similarly करके दूसरे conductor पे जो force बनेगा वो भी लिख सकता है similarly magnetic force on AB current carrying conductor वो कितना बन जाएगा F12 लिखेंगे F21 था F12 अब magnetic field I2 conductor यानि जो CD conductor जिसमें I2 current flow कर रहा है उसकी वज़े से यहाँ magnetic field B2 कितना बनेगा which is equals to mu naught I2 divided by 2 pi R ठीक है तो यह magnetic field बनेगा इस magnetic field के अंतर यह current carrying conductor रखा है तो इसमें जो force बनेगा उसको मैं directly लिख देता हूँ mu naught I1 I2 divided by 2 pi R into L ठीक है अगर मैं इसको यह लिखू force per unit length force per unit length of conductor तो यह बन जाएगा F12 divided by L या F21 divided by L यह एक्वेशन और यह एक्वेशन आप देखोगे same force है equal and opposite इनकी direction भी हम बताएंगे अभी तो यह कितना आएगा mu naught I1 I2 divided by आगया 2 pi R तो यह force per unit length आया है अब इसकी direction की बात करते हैं यह तो mathematical concept हो गया जो हमने सीख लिया बात करते हैं कि इस force की direction क्या होगी same direction में अगर current flow करता है तो यह दूसरे को attract करेंगे या repel करेंगे यह चीज़ notice करते हैं ठीक है इसके लिए मेरे पास में कौन चारूल लगाया था किस rule से हमने निकाला था plannings left hand rule से हमने calculate किया था बात करते हैं यह conductor इस conductor में current की direction जो है क्योंकि यह हमारा left hand है यह middle finger यह forefinger और यह thumb middle finger देता है direction of current forefinger will give the direction of magnetic field then thumb will give the direction of magnetic force acting on the current carrying conductor तो चलो देखते हैं यहाँ पे हमारे पास current किस direction में flow कर रहा है उपर की direction में ठीक है यह current की direction होगी middle finger forefinger जो बिलकुल thumb की close वाली finger है उसके direction perpendicular inward to this board कह सकते है plane के ठीक है और thumb की जो direction आती है वो इस तरफ आ रही है thumb की direction इस direction में आ रही है तो हम इसको यह लिखेंगे F किस direction में लग रहा है force कुन सा यह इस conductor में force हमने लिखा था F21 तो यह direction है इसकी ठीक है इधर से इस direction में यानि इसको यह current carrying conductor इसको अपने तरफ खीच रहा है similarly इसकी direction जो आएगी F12 यह इस direction में आएगी देख लिखेंगे यह भी जैसे हमने क्या किया यहाँ पे current carrying conductor की direction उपर की तरफ है लेकिन magnetic field यह बाहर की तरफ है यह current carrying conductor है इसकी current की direction और यह magnetic field की direction force किस तरफ बन रहा है इधर से इस direction में तो हमारा जो दोनों force है यह चीज हमें देखनी को पता चलेगा इसको मैं equation number one के दूँ इसको equation number two के दूँ तो हमें एक चीज़ पता चलेगा from equation one and two we find that f12 is equals to f21 minus of ठीक है Newton's third law को follow कर रहा है Newton's third law को follow कर रहा है तो यहनि equal and opposite force apply करेंगे एक दूसरे को attract करेंगे ठीक है तो यह चीज़ अपने को अब समझ आ गई एक दूसरे को यह attract करते same direction में flow करने पे current और अगर opposite direction में flow कर रहा है तो यह एक दूसरे को क्या करेंगे repel करेंगे ठीक है तो यह चीज़ दिमार्ट में रखिए यह याद रखिए मैं आलिख देता हूँ करेंगे रखिज़ करेंगे एक बाद का है वक्रम बाद करेंगे यह दूसरे कि रहा है खान सब्सक्रीज़ ABOUT सब्सक्रीज़ पेके टूसरे रखिगोर are olhar और क्रीज़ यह गरोकरा रखिव यह are in same direction अगर current same direction में flow करता है तो दोनों conductor एक दूसरी को क्या करेंगे attract करेंगे ठीक है the conductors will attract each other if current flowing in two parallel conductors are in same direction and repel each other if current flowing in them is in opposite direction तो वो एक दूसरी को क्या करेंगे उस case में फिर repel करेंगे अगर आप ओजी direction में current flow कर रहा है उन दोनों conductor में तो वो एक दूसरी को क्या करेंगे repel करेंगे ठीक है हाँ जी अब आपको ये सारे points तो clear हो गए है अब हम बात करते हैं कि वह वह वन एंपेर कैसे define करना है जो मैंने शुरुआत में ही कहा था ठीक है वीडियो का फटा फट लाइक जरूर कर दीजिए और share जरूर करिए वीडियो देखकर के आप share लाइक नहीं करते है शेर जरूर कीजिए थोड़ा motivation हमें मिल जाएगा आप लोगों से ठीक है जी अब देखिए as we know f divided by n force upon length जो आया है उसको हमने लिखा mu naught i1 i2 divided by 2 pi r अब हम 1 ampere की definition कैसे देंगे ठीक है ठीक है let i1 is equals to i2 is equals to 1 ampere है इसको हमने कहते है 1 ampere r को भी हमने 1 meter ले लिया इनके बीच का जो gap है वो भी हमने 1 meter ले लिया mu naught की value होती है हमारे पास 4 pi into 10 raise to the power minus 7 tesla meter per ampere ठीक है यह mu naught की value होती है अब यह value हम इसमें put करेंगे तो हमारे पास f divided by l is equals to क्याएगा 4 pi into 10 raise to the power minus 7 into 1 into 1 divided by 2 pi into 1 meter ठीक है इसको आपने cancel किया तो 2 पे cancel हो गया तो हमारे पास जो value निकल के आती है f divided by l is equals to twice of 10 raise to the power minus 7 ठीक है और इसकी unit जो आएगी वो आएगी newton per meter newton per meter तो जही अब किस तरीके से हम इस 1 ampere को define करें इसको कैसे define करें 1 ampere क्या होगा 1 ampere की definition अब हम यहां लिखते हैं so 1 ampere is defined as is defined as the current flowing through two parallel conductors placed in vacuum at one meter apart ठीक है 1 ampere is defined as the current flowing through two parallel conductor placed in vacuum at one meter apart and force per unit length acting on them is two into ten raised to the power minus seven newton per meter ठीक है तो यानि one ampere हम कैसे define कर सकते हैं one ampere हम define कर सकते हैं और दोनों एक दूसरे के ऊपर जो force apply कर रहे हैं वो कितना हो two into ten raise to the power minus seven newton per meter ठीक है तो इस तरीके से आप define कर सकते हो तो यह है दो parallel current carrying conductor के बीच में लगने वाला force और force per unit length कितना है यह है और जो उनके बीच का डिस्टेंस है और वो भी को मैं मियो नॉट जो भी वैक्यूम आपने लिया है या फिर कोई मेडियूम लिया है तो यह था हमारा आज का टॉपिक मेरे ख्याल से बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा और अगर समझ आया है तो प्लीज अगर चैनल पे अभी तक आपने सब्सक्रिप्शन अपना नहीं दिया है तो प्लीज सब्सक्राइब जुरूर कर लीजिए और कमेंट जुरूर डा मेरे वीडियो को इसी उमीद के साथ थेंक यू एव नाइस डे गुड लग